नमस्कार दोस्तो जै बजरंग बली दोस्तो हर किसी को आज के समय में अच्छी लाइफ चाहिए इसमें पैसा भी हो, सक्सेस भी हो और सब सुख भी हो लोग इसे पाने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन कई बार उन्हें कुछ हाथ नहीं लगता हाला कि कभी किसी चीज को पाने के लिए पूजा पाठ के साथ-साथ मेहनत भी जरूर होती है कई बार मेहनत करने के बाद भी रेजल्ट ना मिले तो उसके साथ ही अगर आपको छोटे-छोटे उपाय कर लेते हैं या इन जोतिशी उपायों की मदद ले लेते हैं तो आपके जीवन में आपको बहुत बड़ा सफलता का मार खुलते वोग दिखाई देता है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप करते हैं तो आपको अपने जीवन में सुख समर्दी और धन की कोई कमी नहीं होगी दोस्तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे निवेजन है कि आप किरपा करके कमेंट बॉक्स में एक बार जै बजरंग बली अवशे लिख दे और वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बेल के बटन को दवाना ना बोले दोस्तो आज के समय में हर किसी की घर में एक तुलसी का पौदा तो होता ही है घर में हरा भरा तुलसी का पौदा परिवार की पमितरता और समर्दी का परतीक होता है तुलसी के पौदे को चल चड़ाते हुए अगर आप विशेश मंतर बोल दे तो आपके जीवन में सुक और स दुख एक हजार गुणा बढ़ जाता है वही साथ ही साथ रोग शोग विमारी आदिसवी से आपको चुटकाराभी मिलता है तो दोस्तों अगर आपके घर में तुलसी का पौधा नहीं है तो आप अपने घर में एक तुलसी का पौधा अवश्योग आएं दोस्तों हिंदु पूरी तरह मुक्त होगा हर किसी के जीवन में दोस्तों थोड़ी बहुत परिषानिया तो होती है या ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा कि परिशानी हर व्यक्ति के जीवन का एक हिस्सा है, बिना परिशानी के कोई भी मनुष्य नहीं है, लेकिन जो लोग धर्म करम से जुड़े हुए हैं और भगवान की पूजा पाध आदि से जुड़े हुए हैं, उनके जीवन में परिशान के दुख अपना घर बना लेते हैं सास्त्रों में सुर्य उदय और सुर्य के महतु के बारे में बचाया गया है ये दोनों समय पूजा पाठ करने के लिए बहुती सुब माने जाते है इस समय पूजा पाठ करने से व्यक्ति के जीवन की सभी परेशानियों का खत्म हो जाती है और अंत हो जाता है। और साथी साथ भगवान से धन प्रापती और सुख समरजी का आशिरवाद भी हमेशा के लिए प्राप्त होता है। सुबह और साम को यानि सूरे उद्य के वक्त और सूरे अध्य के समय पूजा पाठ आजी करने से परेशानिया हमेशा के लिए दूर हो जाती हैं। सुबह सूरे दे के समय उठकर नाने के बाद सूरे को और तुलसी को जल चड़ाना बहुत ही सुब मना जाता है। तुलसी को जल चड़ाना ही क्यों दोस्तों। तुलसी को छूलेने मातर से भी मनुश्य पवित्र हो जाता है और उसके पापों का अंत होता है। वहीं तुल्सी पर दीपक जलाने का भी विदान है। सूराष्ठी के समय तुल्सी के पौदे के समक्स एक दीपक जलाना बहुत ही सूर माने जाता है। इसके साथ ही एक मंत्र जिसके बारे में आज्मा को बताने वाले हैं, यदि इसके जाब किया जाए, तो इस से व्यक्ति को जीवन की सबी प्रेशानीं से चुटकारा मिल जाता है, और मुक्ति मिलने के साथ ही उसके जनञढ़ांत्र की दरजरता मिट जाती है, तुलसी के पौदे के बारे में कहा जाता है कि विना तुलसी के पौदे के श्री नारायन की पुजा सफल नहीं होती है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिसकिसी व्यक्ति को अपने जीवन में धनकिया विलाशा होती है, धनप्रावति की इच्छा होती है, वे व्यक्ति अपने जीवन में कठोर से कठोर परिश्रम करता है, हर संबा प्रयास करता है कि वे माता लक्षमी को परसंद कर पाए, लेकिन दोस्तों बगवान नरायन की पूजा करने के बिना मातलक्षमी को प्रसंद करना ना मुँखिन है और ऐसा भी माना जाता है कि जो व्यक्ति तुल्षी की पूजा नेमित रूप से करता है उसे स्रीहरीबिश्नु खुदी प्रसंद हो जाते हैं दोस्तों तुल्सी के पौदे को केवल छू लेने से भी व्यक्ति के सभी पाप कट जाते हैं और उसे सबने सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है व्यक्ति जन्मों जन्मों के पाप से और दर्दरता से हमेशा के लिए तर जाता है तुल्सी के पौदे को सुर्क का पौदा भ बनी रहती है और घर में सकारत्मक उर्जा का प्रवाव बढ़ जाता है तुल्सी के पौदे को सुबह जल चड़ाने और साम के समय उसके नीचे एक दीपक जलाने से घर परिवार में सुक सम्रदी हमेशा बनी रहती है और धन आने के नई-नई मार्ग खुल जाते हैं दोस्तो मंतर है महा प्रसाद जन्नी सर्व सोभाग्य वर्देनी आदी व्यादी हरा नित्य तुल्सी तुए नमस्तुते दोस्तो इस मंतर का अर्थ है हे तुल्सी आप जीवन में सभी प्रकार से सोभाग्य को बढ़ाने वाली है हमेशा आप लोगों की बिमारियों को दूर करके उ एक बार बोल देना है उसके बाद आप इस दीपक को उठा करके अपने घर में एक चक्कर लगाएं ताकि सभी जगे सभी घर के सभी स्थानों को तुल्सी मा का आशिरवात प्राप्त हो ऐसा करने मातर से आपके सभी पापों का अंत होने के साथ यसाथ आपकी सभी चाहिए पूरी हो जाती है जितना भी धन आपको अपनी जीवन में चाहिए होता है उसका आशिरवात आपको माता लक्षमी और माता तुल्सी के दवारा मिलता है और इसी उपाए से स्रीहरी बिश्नुग कभी आपको आशिरवात प्राप्त होता है जिससे आपके जीवन की धन कमाने की सभी च्छाएं पूरी हो जाती हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में किवले इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में इजाजा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहे जैब जरंग बली